हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को।
सात दिसंबर से 11 दिसंबर तक होगी जेएसएससी प्रयोगशाला सहायक परीक्षा। झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2022 कंप्यूटर बेस्ड मोड में ली जाएगी। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने परीक्षा की तिथि की घोषणा कर दी है। इस बाबत आयोग की ओर से सूचना भी जारी कर दी गई है। जारी सूचना के मुताबिक 7 दिसंबर से 11 दिसंबर तक यह परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा रांची, पूर्वी सिंहभूम, धनबाद, बोकारो, देवघर और पलामू जिला में बनाए गए केंद्रों में ली जाएगी। इस परीक्षा में शामिल होने वाले उम्मीदवार आज से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। भाकपा माओवादी के एरिया कमांडर कमलेश यादव ने चतरा में किया सरेंडर। झारखंड के चतरा जिले में एरिया कमांडर ने सरेंडर कर दिया है। कमलेश यादव भाकपा माओवादी का एरिया कमांडर था। उसने बुधवार को पुलिस अधिकारियों के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया। चतरा समाहरणालय स्थित सभाकक्ष में उपायुक्त अबू इमरान, एसपी राकेश रंजन व सीआरपीएफ 190 बटालियन के कमांडेंट मनोज कुमार की उपस्थिति में कमलेश यादव ने बुधवार को हथियार डाल दिए। कमलेश यादव प्रतापपुर थाना के चरका कला गांव का रहने वाला है। चतरा, पलामू व लातेहार में आतंक का पर्याय भाकपा माओवादी के सेंट्रल कमेटी के सदस्य गौतम पासवान, जोनल कमांडेंट मनोज गंझू व अरविंद भुइयां के दस्ते का सदस्य था। वह कई नक्सली घटनाओं में शामिल था। डीसी व एसपी ने पुनर्वास नीति नई दिशा के तहत उसे 1 लाख रुपए का चेक सौंपा। कमलेश यादव एक माह पूर्व पुलिस और माओवादियों के बीच प्रतापपुर में हुई मुठभेड़ में शामिल था। पारा शिक्षकों को सहायक शिक्षक के समान वेतन मामले पर हाईकोर्ट में सुनवाई पूरी, आदेश सुरक्षित। झारखंड हाईकोर्ट में टेट परीक्षा पास पारा शिक्षकों के समायोजन की मांग को लेकर दायर याचिका पर बुधवार यानी 30 नवंबर को सुनवाई हुई। सभी पक्षों की ओर से अपनी अपनी दलील पेश की गई। अदालत ने सबके दलील को सुनने के बाद आदेश को सुरक्षित रख लिया है। शीघ्र ही फैसला सुनाया जाएगा। अब सभी की नजरें अब अदालत पर ही टिकी हुई है। झारखंड हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रविरंजन और न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत में इस मामले पर सुनवाई हुई। 100 से अधिक याचिकाकर्ताओं ने याचिका दायर की है। उन याचिकाओं पर सुनवाई की प्रक्रिया पूर्ण कर ली गई है। याचिकाकर्ता के अधिवक्ताओं ने कहा है कि उन्हें सहायक शिक्षक के समान ही वेतन दिया जाना चाहिए। उन्होंने अदालत से गुहार लगाई है कि अदालत राज्य सरकार को निर्देश दे कि राज्य सरकार उनकी सेवा को नियमित करे, उन्हें सहायक शिक्षक के समान वेतन मिले, क्योंकि वह लगभग 15 वर्षों से अधिक समय से सेवा दे रहे हैं। वह इस वेतन के योग्य हैं, सभी अर्हता को पूरा करते हैं। मैट्रिक व इंटर का परीक्षा फॉर्म भरने का मिला अंतिम मौका। वर्ष 2023 में होने वाली मैट्रिक व इंटर परीक्षा के लिए किसी कारणवश परीक्षा फॉर्म नहीं भर पाने वाले छात्र छात्राओं को जैक ने अंतिम मौका दिया है। जैक ने जारी सूचना में कहा है कि 10 दिसंबर तक ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भरने व चालान जनरेट किया जा सकता है। 11 से 20 दिसंबर तक विलंब शुल्क के साथ फॉर्म भरने का समय दिया गया है। जैक ने कहा है कि 10 दिसंबर के बाद सभी चालान विलंब शुल्क के साथ जनरेट होगा। जैक ने कहा है कि इसके बाद तिथि विस्तार नहीं किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन भरते हुए पूरी सावधानी बरतें।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
साइबर अपराधियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई, पुलिस ने 11 लाख रुपए के साथ तीन साइबर अपराधियों को दबोचा, पांच मोबाइल, सत्रह सिम कार्ड, पासबुक और तेईस एटीएम कार्ड भी बरामद। बड़ी खबर देवघर से, जहां साइबर थाना की पुलिस ने जसीडीह थाना क्षेत्र के सिमरिया गांव से तीन साइबर अपराधियों को 11 लाख रुपए के साथ गिरफ्तार कर लिया है। साइबर अपराधियों के पास से पांच मोबाइल, सत्रह सिम कार्ड, एक पासबुक और तेईस एटीएम कार्ड भी जब्त किया गया है। बताया जा रहा है कि गिरफ्तार साइबर अपराधियों की पहचान अट्ठाईस वर्षीय सेलू पाठक, उन्नीस वर्षीय अभय पाठक और बाईस वर्षीय रोशन पाठक के रूप में हुई है। गिरफ्तार तीनों साइबर अपराधी रिश्ते में एक दूसरे के भाई हैं। पुलिस ने गिरफ्तार साइबर अपराधियों के पास से पांच मोबाइल, सत्रह सिम कार्ड, एक पासबुक, तेईस एटीएम कार्ड और ग्यारह लाख रुपए बरामद किए हैं। इस संबंध में जानकारी देते हुए साइबर थाना के डीएसपी सुमित प्रसाद ने बताया है कि मामले में गिरफ्तार साइबर अपराधियों के पास से बरामद मोबाइल फोन से देश भर के आठ साइबर ठगी की वारदात को अंजाम दिया गया है। साथ ही सेलू पाठक के पास से साइबर ठगी के ग्यारह लाख रुपए भी बरामद किए गए हैं। इसके अलावा इस बात की भी जानकारी दी गई है कि इन साइबर अपराधियों के द्वारा साइबर ठगी के पैसे को फर्जी बैंक अकाउंट में मंगाया जाता था। इसके बाद इन पैसों को अलग अलग एटीएम से निकासी कर अपना जो है कमीशन लेकर विभिन्न साइबर अपराधियों तक पहुंचाया जाता था। अप्रेंटिस प्रशिक्षण प्राप्त युवाओं ने रणधीर वर्मा चौक पर दिया धरना, कहा बीसीसीएल प्रबंधन जल्द मुहैया कराए रोजगार। धनबाद जिले के रणधीर वर्मा चौक पर बुधवार को बीसीसीएल अप्रेंटिस बेरोजगारों ने धरना दिया। इस दौरान बेरोजगार युवाओं ने कहा कि बीसीसीएल प्रबंधन मनमानी कर रहा है, हमारी बातों को अनसुनी कर सिर्फ आश्वासन ही दे रहा है, अब तक हमें रोजगार देने की पहल नहीं की गई है। बिजली संकट टालने के लिए जेबीवीएनएल लेगा 500 करोड़ रुपए का लोन। राज्य में जारी बिजली संकट को दूर करने के लिए झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड झारखंड सरकार से 500 करोड़ रुपए ऋण लेगा ताकि बकाये का भुगतान किया जा सके। इसे लेकर बुधवार को जेबीवीएनएल के एमडी अविनाश कुमार की अध्यक्षता में बोर्ड मीटिंग हुई, जिसमें सरकार से ऋण लेने का प्रस्ताव पारित किया गया। कहा गया है कि राज्य सरकार के बजट में जेबीवीएनएल की राशि का प्रावधान है, पर विधानसभा के शीतकालीन सत्र के पूर्व यह राशि नहीं मिल सकती है। बिजली संकट से निजात पाने के लिए डीवीसी और अन्य केंद्रीय एजेंसियों को बकाया का अविलंब भुगतान किया जाना है। अतः जेबीवीएनएल 500 करोड़ रुपए राज्य सरकार से ऋण लेगा। यह राशि विधानसभा में जेबीवीएनएल का बजट पारित होते ही राज्य सरकार पुनः काट लेगी। बेलगाम स्कॉर्पियो ने बाइक सवार पिता पुत्र को रौंदा, घटनास्थल पर ही पुत्र की मौत, पिता ने एमएमसीएच में तोड़ा दम। पलामू के सदर थाना क्षेत्र के चियांकी और दुबिया खाड़ के बीच बेलगाम स्कॉर्पियो ने बाइक सवार पिता पुत्र को रौंद दिया है। इस घटना में मौके पर ही पुत्र की मौत हो गई, जबकि पिता की एमएमसीएच में इलाज के क्रम में मौत हो गई। दोनों के शव का Medininagar medical college and hospital में पोस्टमार्टम कराया गया है। वहीं स्कॉर्पियो को जब्त कर पुलिस आगे की कार्रवाई में जुटी है। जानकारी के अनुसार सदर थाना क्षेत्र के चियांकी के रहने वाले शाहदेव शाह और उनका पुत्र सूरज साव दुबियाखाड़ इलाके में लाइन होटल का संचालन करते थे। बुधवार की सुबह दोनों लाइन होटल खोलने जा रहे थे। इसी क्रम में चियांकी और दुबियाखाड़ के बीच तेज गति से आ रही स्कॉर्पियो ने पिता पुत्र को रौंद दिया। इस घटना में सूरज साव की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि सहदेव साव की मौत इलाज के क्रम में एमएमसीएच में हुई।
दो दिन में चार डिग्री तक गिरेगा तापमान, रांची में बढ़ेगी ठंड। आने वाले दो दिनों में राजधानी के न्यूनतम तापमान में तीन से चार डिग्री तक गिरावट दर्ज की जाएगी। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के तापमान में दिन प्रतिदिन गिरावट दर्ज की जा रही है। रांची में बुधवार को सुबह कोहरे के बाद मौसम साफ रहा। पिछले 24 घंटे में राज्य में मौसम शुष्क रहा। सबसे अधिक तापमान उनतीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस चाईबासा में दर्ज किया गया है। सबसे कम तापमान आठ दशमलव दो डिग्री सेल्सियस डाल्टनगंज में दर्ज किया गया है। रांची में पिछले 24 घंटे में न्यूनतम तापमान बारह दशमलव एक डिग्री जबकि अधिकतम तापमान छब्बीस दशमलव तीन डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। राजधानी में आज एक दिसंबर को सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आंशिक बादल छाए रहेंगे। मौसम शुष्क रहेगा। अधिकतम तापमान छब्बीस व न्यूनतम तापमान तेरह डिग्री सेल्सियस रहेगा। गुजरात चुनाव के लिए अंबा प्रसाद को बनाया गया कोऑर्डिनेटर, प्रचार प्रसार के लिए पहुंची बड़कागांव से कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद को गुजरात चुनाव में कोऑर्डिनेटर बनाया गया है। अंबा प्रसाद को वडोदरा जिले के वाघोड़िया एक सौ पैंतीस विधानसभा क्षेत्र के लिए कोऑर्डिनेटर के रूप में पदभार दिया गया है। पार्टी ने भरोसा जताते हुए उक्त विधानसभा क्षेत्र के लिए अंबा को महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपी है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के द्वारा कोऑर्डिनेटर बनाए जाने के बाद विधायक अंबा प्रसाद का पार्टी में कद और बढ़ा है। विधायक अंबा प्रसाद गुजरात पार्टी के नेता के पक्ष में चुनाव प्रसार करने गुजरात पहुंच गई है। एचईसी में जारी रहेगी हड़ताल, सीएमडी और इंजीनियरों की वार्ता विफल। एचईसी में हड़ताल आगे भी जारी रहेगी। एचईसी के सीएमडी की इंजीनियरों के साथ बुधवार को वार्ता विफल हो गई है। इसके बाद इंजीनियरों ने कहा कि एचईसी में उत्पादन अभी ठप रहेगा, वे काम पर नहीं लौटेंगे। झारखंड हाईकोर्ट का बड़ा फैसला, अमित अग्रवाल के आरोपों की सीबीआई जांच होगी। झारखंड हाईकोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने अधिवक्ता राजीव कुमार हत्याकांड की जांच सीबीआई को सौंप दी है। अदालत ने कहा है कि सीबीआई पंद्रह दिनों में मामले की जांच कर रिपोर्ट कोर्ट में पेश करे। अदालत ने कहा है कि सीबीआई इस बात का पता लगाए कि आखिर कोलकाता के व्यवसायी अमित अग्रवाल ने झारखंड हाईकोर्ट के अधिवक्ता राजीव कुमार के खिलाफ दर्ज प्राथमिकी में उनके न्यायिक पदाधिकारी, जांच एजेंसियों और राज्य के वरीय अधिकारियों के साथ संबंध होने की बात में कितनी सच्चाई है। अमित अग्रवाल ने इसी आधार पर वकील को रिश्वत देने की पेशकश की थी। इसके बाद अदालत ने अमित अग्रवाल की उस याचिका को खारिज कर दिया जिसमें उनकी ओर से ईडी द्वारा गिरफ्तारी का चुनौती दी गई थी। झारखंड के इंटर कॉलेजों में सोलह विषयों के लिए पचपन सौ पीजीटी शिक्षकों की होगी भर्ती। झारखंड के इंटर कॉलेजों में पोस्ट ग्रेजुएट टीचर पदों पर बम्पर भर्तियां होंगी। राज्य के जिन इंटर कॉलेजों में सोलह विषयों के पचपन सौ पीजीटी शिक्षकों के पद सृजित किए जाएंगे। जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषाओं में पचास छात्रों पर एक शिक्षक की नियुक्ति होगी, जबकि अन्य विषयों के लिए अस्सी छात्रों पर एक शिक्षक की नियुक्ति होगी। झारखंड के स्कूली शिक्षा विभाग ने इंटर कॉलेजों में नए विषयों के शिक्षकों के पद सृजन और अप्रासंगिक विषयों के शिक्षकों के पद सरेंडर का सभी बीस जिलों से प्रस्ताव मांगा था। प्रस्ताव के बाद अब नए पदों को सृजित करने का कार्य शुरू हुआ है।
कैबिनेट की होने वाली आज बैठक में पीजीटी शिक्षकों के पद सृजन से संबंधित प्रस्ताव पर स्वीकृति प्रदान किए जाने की उम्मीद बताई जा रही है। प्लस टू स्कूलों में पीजीटी शिक्षकों के जिन विषयों में पद सृजित किए जा रहे हैं उनमें राजनीतिक विज्ञान, मानव शास्त्र, computer science, sociology, home science, Urdu, Santhali, Bangla, IT, Mundari, Ho, Kharia, Kurukh, Kurmali, Khortha, Nagpuri, Panch Pargania और उड़िया शामिल हैं। सिमडेगा जिला कोर्ट ने दुष्कर्म के आरोपी को 10 साल की सजा सुनाई, ग्यारह हजार रुपये जुर्माना भी लगाया। सिमडेगा अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश आशा देवी की अदालत ने दुष्कर्म के एक आरोपी को 10 साल की सजा सुनाई, साथ ही ग्यारह हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया। जुर्माने की राशि अदा नहीं करने की स्थिति में छह माह की अतिरिक्त सजा काटनी होगी। 15 अगस्त 2016 को युवती अपने घर में अकेली थी। इसी बीच डिप्टी टोली सिमडेगा निवासी वीरेंद्र मिंज वहां पहुंचा और युवती के साथ दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया। युवती द्वारा हो हल्ला करने पर उसने उसे शादी का झांसा दिया। इसके बाद युवती शांत हो गई। इसी प्रकार वह शादी का झांसा देकर वर्ष 2017 तक लगातार युवती के साथ शारीरिक संबंध बनाता रहा। शादी के लिए युवती ने जब दबाव बनाया तो युवक ने शादी करने से इनकार कर दिया। इसके बाद युवती ने जुलाई 2017 में न्यायालय में परिवाद पत्र दायर किया। इसके बाद युवक को पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया। झारखंड में 143 एपीपी की नियुक्ति का रास्ता साफ। झारखंड में 143 सहायक लोक अभियोजकों एपीपी की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। झारखंड हाईकोर्ट ने जेपीएससी को दो माह में रिजल्ट जारी कर नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने का आदेश दिया है। चीफ जस्टिस डॉक्टर रविरंजन व जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने बुधवार को यह फैसला सुनाया। अदालत ने जेपीएससी से नियुक्ति के लिए भेजी गई अधियाचना वापस लेने व परीक्षा रद्द करने के सरकार के आदेश को भी रद्द कर दिया है। 25 अगस्त को सुनवाई पूरी करने के बाद कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों ने परीक्षा रद्द करने के खिलाफ याचिका दायर की थी। दूसरे दिन भी चला नगर निगम का डंडा, अतिक्रमण हटाने पहुंची टीम का विरोध, बुलडोजर का शीशा तोड़ा। धनबाद नगर निगम का अतिक्रमण हटाओ अभियान बुधवार को दूसरे दिन भी जारी रहा। इस दौरान बेकार बांध से पॉलिटेक्निक रोड तक सड़क के दोनों ओर अतिक्रमणकारियों पर शिकंजा कसा। स्थायी तौर पर बना ली गई आधा दर्जन लोहे की गुमटियां जब्त की गई। इधर अतिक्रमण हटाओ अभियान का फुटपाथ दुकानदारों ने जोरदार विरोध भी किया। इसमें एक नई बुलडोजर पर दुकानदारों ने हमला कर दिया, डंडे मारकर शीशा तोड़ दिया। मामले में नगर निगम अज्ञात लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने की तैयारी में है। जानकारी के अनुसार बुधवार को दिन में कुछ लोगों ने निगम की कार्रवाई को देखते हुए खुद अतिक्रमण हटा लिया। गिरिडीह में बाल मुकुंद स्पंज फैक्ट्री में IT की छापेमारी देर रात तक जारी। गिरिडीह मुफस्सिल थाना क्षेत्र में स्थित बाल मुकुंद स्पंज फैक्ट्री में बुधवार सुबह छह बजे से शुरू हुई आयकर विभाग की छापेमारी देर रात तक जारी रही। फैक्ट्री के अलावा गिरिडीह शहर के बरमसिया स्थित मुख्य कार्यालय में भी छापेमारी जारी रही।
संभावना है कि आज 1 दिसंबर तक यह छापेमारी जारी रहेगी। आयकर विभाग की झारखंड और पश्चिम बंगाल की संयुक्त टीम फैक्ट्री के विभिन्न कागजातों को खंगाल रही है। इधर मुख्य कार्यालय में भी सभी दस्तावेजों की जांच की जा रही है। फैक्ट्री और कार्यालय के मुख्य गेट को बंद कर दिया गया है। मीडिया को भी अंदर जाने की इजाजत नहीं है। आयकर विभाग के एक अधिकारी ने कहा है कि जांच पूरी होने पर ही मीडिया को सारी जानकारी दी जाएगी। जानकारी के अनुसार बाल मुकुंद स्पंज के अन्य शहरों में भी स्थित ठिकानों पर आयकर विभाग की छापेमारी चल रही है। रांची में पुलिस अफसर बनकर अपराधी मांग रहा था रंगदारी, गिरफ्तार। सुखदेव नगर थाना क्षेत्र में अपराधियों ने पुलिस अफसर बनकर 10 लाख रुपए रंगदारी मांग की। पीड़ित व्यक्ति ने रंगदारी की शिकायत थाने में की। पीड़ित व्यक्ति ने पुलिस से कहा कि फोन कॉल के साथ साथ मैसेज के जरिए रंगदारी मांग की जा रही है और रंगदारी मांगने वाला अपने आप को थाने का छोटा बाबू बता रहा है। इस शिकायत के बाद पुलिस ने दो अपराधियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार अपराधियों में केशव सिंह और ऋतिक यादव शामिल हैं। गिरफ्तार अपराधियों के पास से तीन स्मार्टफोन और अन्य सामान बरामद किया गया है। रांची के प्रभारी सिटी एसपी नौशाद आलम ने बताया है कि बबलू चौधरी जमीन के कारोबारी हैं। बबलू से दो अपराधियों ने फोन कॉल कर सुखदेव नगर थाना क्षेत्र के ही रहने वाले केशव सिंह और ऋतिक यादव ने रंगदारी मांग की। अग्निवीर में बहाली आज से बिरासी हजार युवक और इक्कीस हजार युवतियों ने किया है आवेदन। अग्निवीर सैनिक भर्ती रैली आज गुरुवार से सेना की भर्ती मैदान में शुरू होगी, जो चौदह दिनों तक चलेगी। सेना में बिहार के सात जिलों के बिरासी हजार युवक और बिहार व झारखंड की इक्कीस हजार युवतियों ने आवेदन किया है। रैली को सफल बनाने के लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। सेना भर्ती रैली मैदान जाने के लिए दानापुर हाथी खाड़ा मोड़ से आनंद बाजार विद्युत पावर सब स्टेशन होते हुए मार्ग तय किया गया है। पलामू के जंगल में मवेशी ढूंढने गए युवक को शिकारियों ने मारी गोली, गंभीर हालत में एमएमसीएच में भर्ती। चैनपुर थाना क्षेत्र के जंगल में मवेशी ढूंढने गए इसराफिल अंसारी को शिकारियों ने गोली मार दी है। गंभीर रूप से घायल इसराफिल को इलाज के लिए Medini Rai medical college and hospital में भर्ती करवाया गया है। बताया जा रहा है कि इसराफिल को पांव में गोली लगी है। मिली जानकारी के अनुसार चैनपुर थाना क्षेत्र के छतवा के रहने वाले इसराफिल जंगल में अपने मवेशियों को ढूंढने गए थे। इसराफिल जंगल में घुसा ही था, तभी अचानक गोली चली और उसके पांव में गोली लगी। इस दौरान इसराफिल के पिता हदीस उसके साथ थे। इसराफिल को गोली लगी तो हदीस ने जोर जोर से चिल्लाया। इसके बाद ग्रामीण घटनास्थल पर पहुंचे और घायल इसराफिल को इलाज के लिए अस्पताल पहुंचाया। घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और छानबीन शुरू कर दी है। चैनपुर थाना प्रभारी उदय कुमार ने बताया है कि शिकारियों ने युवक को गोली मारी है। शिकारियों की पहचान नहीं हो पाई है। उन्होंने कहा है कि पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। आजसू महिला संघ कमेटी का गठन, वीणा कुमारी बनी अध्यक्ष। आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो के निर्देश पर आजसू पार्टी के अनुषंगी इकाई अखिल झारखंड महिला संघ के रांची जिला कमेटी का गठन किया। आजसू पार्टी के केंद्रीय मुख्य प्रवक्ता डॉक्टर देवशरण भगत ने सूची जारी करते हुए कहा है कि रांची जिला कमेटी महिला में एक अध्यक्ष, एक कार्यकारी अध्यक्ष, छह उपाध्यक्ष, एक प्रधान सचिव, एक संगठन सचिव, एक कोषाध्यक्ष, एक प्रवक्ता सहित तीन सचिव बनाए गए हैं।
कोडरमा भाकपा का जिला समाहरणालय के समक्ष धरना प्रदर्शन। जिला भाकपा के तत्वावधान में बुधवार को जिला समाहरणालय के समक्ष धरना प्रदर्शन किया गया। धरना की अध्यक्षता सीपीआई जिला कार्यकारिणी सदस्य महेश प्रसाद सिंह और संचालन सीपीआई जिला कार्यकारिणी सदस्य पुरुषोत्तम यादव ने किया। धरना को संबोधित करते हुए भाकपा राज्य मंत्री महेश पाठक ने कहा कि राज्य सरकार सभी मोर्चे पर फेल है, विधि व्यवस्था चौपट है, भ्रष्टाचार की सीमा टूट गई है, नौकरशाह बेलगाम हो गए हैं, पूरे शहर के अंचलाधिकारी दाखिल खारिज में करोड़ों की उगाही कर रहे हैं और अपने आला अधिकारियों को पहुंचाते हैं। क्रशर व्यवसायी अनिल गुप्ता अपहरण मामले में पुलिस ने एक आरोपी को किया गिरफ्तार। पलामू के पांडु के रहने वाले क्रशर व्यवसायी अनिल गुप्ता अपहरण मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। गिरफ्तार आरोपी विश्रामपुर के बघवनवा के दिनेश पासवान हैं, जिसे पांडु पुलिस ने बुधवार को गिरफ्तार किया और जेल भेज दिया है। पतरातू डैम में विदेशी मेहमानों का डेरा, पिकनिक मनाने के लिए सैलानी भी बढ़े। रामगढ़ जिले के खूबसूरत पर्यटन स्थल पतरातू लेक रिजॉर्ट में विदेशी मेहमानों ने दस्तक दे दी है। बड़ी संख्या में साइबेरियन पक्षी इन दिनों पतरातू डैम में हटखेलियां कर रहे हैं, जिसके दीदार के लिए पर्यटक पहुंचने लगे हैं। यहां बोटिंग का खूब क्रेज है। हालांकि पर्यटकों को रिझाने के लिए लगाए गए झूलों के बंद रहने से कुछ सैलानियों का मजा भी किरकिरा हो रहा है। बता दें कि रामगढ़ जिला राजधानी रांची के करीबी है और राजधानी के पास ही रामगढ़ जिले में पतरातू लेक रिजॉर्ट है। इससे बड़ी संख्या में सैलानी यहाँ पिकनिक मनाने पहुंचते हैं। साइबेरियन में जब सर्दी बढ़ जाती है तो वहां से हजारों किलोमीटर की यात्रा कर साइबेरियन पक्षी यहां पहुंचते हैं और डेरा डाल देते हैं। ये पक्षी मार्च तक यहीं रहते हैं, जिसे देखने के लिए बड़ी संख्या में पक्षी प्रेमी भी यहां आते हैं।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।